हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट के साथ में। बात करेंगे रिलायंस ग्रुप के शेयर यानी कि TV18 Broadcast की, जो अपने ऊपरी स्तर से 50% तक करेक्ट हो चुका है। और कल का दिन जो है TV18 Broadcast के लिए बहुत ही अहम दिन है। क्यों? क्योंकि कल क्वार्टर टू के नंबर्स TV18 Broadcast के आने वाले हैं। तो क्या इस लेवल पे खरीदारी करनी चाहिए या फिर अभी भी स्टॉक को होल्ड करना एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि रिलायंस ग्रुप का स्टॉक है। तो डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले आप अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो सबसे पहले अगर मैं निफ्टी 50 की तरफ आपका ध्यान लेके जाऊं तो जहां एक ओपनिंग जो है आज इंडियन स्टॉक मार्केट की गैप डाउन हुई थी, उसके बावजूद जो है निफ्टी 50 और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज दोनों ही अच्छे खासे पॉजिटिव मोमेंटम के साथ रिकवरी करते हुए नजर आए हैं। अगर मैं निफ्टी 50 की बात करूं तो 17,000 पॉइंट से ऊपर यानी कि 17,301 पॉइंट्स के आसपास अभी स्टॉक मार्केट जो है ट्रेड कर रहा है निफ्टी 50 का, और 116 पॉइंट्स की बढ़त देखने को मिल रही है, जहां लास्ट सेशन में क्लोजिंग 17,185 पॉइंट्स पे थी। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की भी बात करूं तो 450 पॉइंट्स का जंप आज के दिन गैप डाउन ओपनिंग होने के बावजूद देखने को मिला, 0.78% की तेजी है और 58,370 पॉइंट्स पे इस time Bombay stock exchange trade करते हुए देखने को मिल रहा है, जहां लास्ट सेशन की क्लोजिंग 57,919 पॉइंट्स पे थी। अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं और उसके फ्री कॉल्स पाना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे हर रोज बैंक निफ्टी और निफ्टी की मैं 2 से 3 फ्री कॉल्स 90 टू 95% एक्यूरेसी के साथ में प्रोवाइड करता हूं। डेली टारगेट सेट होते हैं। अगर आपने भी अपना लॉस किया है तो एक बार टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें आप लोग। TV18 Broadcast की अगर मैं बात करूं तो आज भी जो है 1.5% के आसपास की गिरावट देखने को मिली। छत्तीस रुपये तीस पैसे पे स्टॉक ने अपनी आज क्लोजिंग दी है, जहां लास्ट सेशन की क्लोजिंग छत्तीस रुपये पिचासी पैसे पे थी। 55 पैसे की गिरावट आज के दिन TV18 Broadcast शेयर में हमें देखने को मिली है। कल का दिन अहम है, क्वार्टर टू के नंबर्स आने वाले हैं। और अगर मैं इसके 5 दिन के रिटर्न्स की मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट 8% तक के नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। और साथ ही साथ में अगर मैं एक महीने की बात करूं तो एक महीने से भी 6% के आसपास ये स्टॉक जो है गिरावट के साथ कंसोलिडेट होते हुए नजर आ रहा है। 6 महीने के रिटर्न देखेंगे तो 50% से ऊपर तक के नेगेटिव रिटर्न्स दिए हैं। वही चीज़ कह रहा था मैं आपको कि 50% से ऊपर तक ये स्टॉक जो है 6 महीने के बाद करेक्ट हुआ है, लेकिन जो ऊपरी स्तर से गिरावट हुई थी उसी रेंज में ये स्टॉक ऑलमोस्ट 4 महीने से कंसोलिडेट कर रहा है। जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, अक्टूबर आ चुका है, क्वार्टर टू का नंबर आ चुका है, कल क्वार्टर टू के नंबर्स आने वाले हैं और लेकिन 4-5 महीने से ये स्टॉक इसी रेंज में कंसोलिडेट करते हुए नजर भी आ रहा है। मैक्सिमम रिटर्न्स देखेंगे तो 56% तक की करेक्शन जो है स्टॉक में अभी भी बनी हुई है। मतलब बीच-बीच में पॉजिटिव रिटर्न्स जरूर दिए हैं, सही टाइम पे एंट्री लेके सही टाइम पे एग्जिट जिन्होंने किया शॉर्ट टर्म में तो उनको रिटर्न्स भी मिले हैं, लेकिन ओवरऑल मैक्सिमम रिटर्न्स जो हैं ऑलमोस्ट 12 साल के अंतराल पे स्टॉक ने अभी तक नेगेटिव ही दिए हैं। अगर आप फ्री में demat account खोलना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, जहां से अगर आप demat account खोलेंगे तो आप लोगों को जो है इक्विटी डिलीवरी पे कोई भी ब्रोकरेज चार्ज नहीं देना पड़ेगा।
TV18 Broadcast कल का दिन एक्सपेक्टेड अर्निंग देखिए 18 अक्टूबर 2022, तो कल के दिन क्वार्टर टू के नंबर्स के बाद एक क्लियर विजन जरूर सामने आ सकता है, पॉजिटिविटी आएगी या फिर नेगेटिविटी, तो कल का इंतजार रहेगा क्वार्टर टू के नंबर्स का। और मार्केट कैप जो इस कंपनी का छः हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़ का है, बुक वैल्यू पर शेयर के आसपास ही स्टॉक ट्रेड कर रहा है, छत्तीस रुपये छियासठ पैसे की बुक वैल्यू पर शेयर है। T T M P eleven point nine seven का और सेक्टर पी की बात करूँ तो ट्वेंटी वन पॉइंट फोर टू का देखने को मिल जाता है। फेस वैल्यू स्टॉक की टू है और ई पी एस भी थ्री पॉइंट जीरो टू के आसपास का है। टेक्निकल चार्ट की अगर मैं बात करूं तो आर एस आई लेवल के हिसाब से ये स्टॉक काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है, लेकिन मूविंग एवरेज जो है वो अबव ट्रेंड लाइन है, जो कि एक अच्छा साइन बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन ऊपरी स्तर से गिरावट के बावजूद भी ये स्टॉक काफ़ी टाइम से करेक्शन में ही है, लेकिन ओवरबोट कंडीशन में बिल्कुल भी ये स्टॉक इस टाइम नहीं है। रेजिस्टेंस लेवल 37.42, 37.98 और 38.32 का है। वहीं सपोर्ट लेवल देखें तो 36 और 35 की रेंज में ही जो है हमें तीनों सपोर्ट लेवल इस स्टॉक के देखने को मिल जाते हैं। प्राइस परफॉर्मेंस जहां एक साल तक की नेगेटिव देखने को मिल रही है, लेकिन तीन साल में सिर्फ 78% के आसपास तक के पॉजिटिव रिटर्न्स दिए हैं। देखिए लॉन्ग टर्म का स्टॉक है, कब कंपनी के हालात बदलेंगे ये तो आने वाला वक्त बताने वाला है, लेकिन रिलायंस ग्रुप का है तो थोड़ा सा भरोसा जरूर इस कंपनी पे किया जाता है, क्योंकि TV18 Broadcast जो है वो एक अलायंस के तौर पे जो है रिलायंस ग्रुप की कंपनी है और उसी के साथ ये कंपनी काम करती हुई नजर आती भी है। लेकिन परफॉर्मेंस जो है स्टॉक की अभी तक खराब ही देखने को मिली है। वॉल्यूम आज का ऑलमोस्ट सत्तावन लाख के आसपास का है, जहां लास्ट सेशन में जो है 43 लैक्स का वॉल्यूम था और 19 लाख की डिलीवरी देखने को मिली थी। कमेंट्री सेंटीमेंट्स 87% बाय की कॉल और 13% जो है सेल की कॉल इस टाइम देखने को मिल रही है। क्वार्टर टू का नंबर जो कल आएंगे तो अहम दिन हो सकता है कि अगर नंबर्स अच्छे आते हैं तो हो सकता है स्टॉक आपको अपर सर्किट में लॉक होते हुए नजर आ जाए। नंबर्स अगर ख़राब आते हैं तो और ज़्यादा गिरावट के चांसेस बन सकते हैं, क्योंकि पाँच महीने से आसपास का जो टाइम बीता है उस टाइम में ये स्टॉक एक ही रेंज में कंसोलिडेट करते हुए नजर आया भी है। रिवेन्यू में अच्छा खासा क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर बेसिस पे अच्छा खासा जंप जो है रिवेन्यू में जरूर देखने को मिल रहा है। वहीं नेट प्रॉफिट भी लगातार जहां 2018 में 60 करोड़ का नुकसान था, वहीं नेट प्रॉफिट 2022 में 872 करोड़ का पॉजिटिव भी निकल के आया था। प्रमोटर का स्टेक 60%, 27.62 जो है पब्लिक का स्टेक है, 1.72 डीआई का और बाकी 10.25 जो है एफआई का स्टेक जो है हमें TV18 Broadcast शेयर में देखने को मिल जाता है। कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग है, रिलायंस ग्रुप का स्टॉक है, लॉन्ग टर्म कम क्वांटिटी के साथ होल्ड किया जा सकता है, लेकिन फ्रेश एंट्री जो है कल के बाद डिसाइड हो सकता है कि क्वार्टर टू के अंदर जो है कंपनी कैसे नंबर्स लेके आती है और उसके बाद से जो है आप इस स्टॉक को कैरी फॉरवर्ड करके चल सकते हैं। आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर रहे हैं और आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें।